टॉप बेस्ट गेमिंग स्मार्टफून और थर्डी ताउजन तो पही अगर आपको गेमिंग स्मार्टफून चाहिए एंड अगर आपका बज़र 30,000 है यह वीडियो श्पेशल आपके लिए तो बात करते हैं सीद है नम्बो फाइब की नम्बो फाइब की बात करो नम्बो स्मार्टफून स्मार्टफून अगर पानी में गिर भी जाता है आपको नॉमली टिपकर करके रख सकते हो आदे घंटे तक तो यह 30,000 के बज़र वेंच में आपको waterproof स्मार्टफून मिल जाना वो भी LG के और से और क्या चाहिए प्लस मैं आपको बदा देना चाहता हूं आगे ही बात करते हैं नंबऑ फोक नंबर फोक की बात करें स्मार्टफून की अगर मैं स्मार्टफून के बात करूं तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि Realme X3 Super Zoom में आपको IPS LCD देखने को मिलती है जो कि 120 रिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिलती है लेकिन जो Realme X7 Pro है वो आपको 5G स्मार्टफोन भी मिल जाता है प्लस उसमें आपको Super AMOLED डिस्पले मिल जाती है जो कि 120 दोनों में आपको और क्यामरा सैटर मिल जाते हैं 4K वीडियो शुड़ अपकर सकते हो लेकिन आपको फ्रंट कैमरे में 4K नहीं मिलता फ्रंट में अपको 32 में इसाथ सेल्फी मिल जाती है अगर अब सेल्फी लेने के ज्यादा स्कीन हो आपके लिए बैस जील होजगी लेक जो कि आपके smartphone को सिर्फ और सिर्फ आदे गंटे में जा 35 मिनिट में फुल चार्ज कर देगा तो यहार मेन स्पेसिफिकेशन में आपको दोनों ही smartphone के बता दिये अभी बात करते हैं दोनों में से कौन सा लेना चाहिए अगर specification के according देखा जाए, design look watch देखा जाए तो Realme X7 एक तो निया लाँच होगा है, 5G smartphone and specification उसके ज़्यादा दगड़े है लेकिन Realme X3 Super Zoom का जो camera है, उसके back camera जो है, उसके साथ जो processor है वो आपको बहुत अगड़ा मिल जाता है, अगर आपने hardcore gaming करने है, vlogging करने है वो smartphone भी आपके लिए perfect deal हो जाएगा, तो आप देख लेना, आपकी requirement क्या है अगर आपको नया phone चाहिए, Realme X7 Pro आपके लिए best deal हो सकता है अगर आपको camera चाहिए, जो उसके साथ लाँच पुसाइसर भी आपको तगड़ा चाहिए तो आपके लिए perfect deal हो सकता है, Realme X3 Super Zoom आगे बात कहते है, number 3 की, number 3 की बात करूई है, number 3 पर मैंने फिर से रखे हैं दो smartphone मैं बात करा हूँ, IQ 003 की, and मैं बात करा हूँ, Vivo V20 Pro की तो यहर दोनों smartphone आपको 5G देखने को मिल जाते हैं, slim and stylish design दोनों का देखने को मिल जाते हैं, जो IQ 003 है वो आपको orange color में बहुत ही ज़्यादा सही लगेगा, and जो Vivo V20 है, इसके तीनों ही colors बहुत ही ज़्यादा suit करते हैं, ठीक है दोनों में processor आपको ज़्यादा तगड़ा मिल जाता है, लेकिन IQ 003 का जो processor है, वो ज़्यादा तगड़ा है, as comparison किया जाए, Vivo V20 Pro के साथ लेकिन जो Vivo V20 Pro है, उसका camera ज़्यादा तगड़ा है, as comparison किया जाए, IQ 003 के साथ तो अपनी requirement देख लेना, मतलब CDC बात है, मैं आपको एक चीज clear कर देता हूँ, आपको अगर gaming करनी है, multi-dasking करनी है, आपके लिए perfect deal होने वाला IQ 003, अगर आपको camera के recording smartphone चाहिए, Vivo V20 Pro जो है, वो आपके लिए perfect deal हो जएगा, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना, अग अगर आपको लाइक प्रसाइसर तकड़ा चाहिए, IQ 003 आप इस smartphone के और जा सकते हो, अगर आपको camera चाहिए, तो Vivo V20 Pro आपके लिए perfect deal हो जएगा, आगे बात करते हैं, number 2 की, number 2 की बात करूं, number 2 पर यार मैं रखा है, MI 10T को अगर इस smartphone की बात करूं, सबसे पहले आपको ये smartphone 5G देखती को मिल जाता है, इसके color, इसका design, इसकी look मतलो, बहुत ही जादा अपर है, MI की और से आता है, MI भी एक trusted brand है, दो red में देखने को मिलेगा, ये smartphone 6GB RAM के साथ, and 8GB RAM के साथ, दो colors में देखने को मिलता है, black and silver color में, and दोनों color इसको बहुत ही जादा suit करते है, Snapdragon 865 देख देखने को मिलता है, इसमें आपको AMOLED display तो नहीं मिलती है, लेकिन आपको IPS LCD देखने को मिलती है, जो की 144 refresh rate के साथ देखने को मिलती है, जो की gorilla glass 5Q production के साथ देखने को मिलती है, triple camera मिल जाता है, जिस पर आप 8K video shoot कर सकते हो, front में आपको 20 map Excel की selfie मिल जाती है, लेकिन आपको 4 के option तक भी नहीं देखने को मिलता, बेंटरी की बातों को 500,000 MS की बेंटरी मिल जाती है, प्लस आपको 33W का fast charger देखने को मिल जाता है, प्राइस की बात को आपको 30,000 के बजट में अप्राक से देखने को मिल जाता है, MI 10T, तो यहार मेन स्पैसिफिकेशन में आपको बता दि यह डिस्प्ले चीज़ा, यह डिजाइन बगारा जलू को वाजविए अगर आपको स्मार्टफून आप पर चाहिए, यह स्मार्टफून आपके लिए best दील हो जाएगा, अभी आगे बात करता है, नमबर वान की, नमबर वान की बात को नमबर वान पर यार मैंने रखना स सामसंग गलाक्सी A52 को, तो सबसे पहले बई मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूं कि आपको नौन चानी स्मार्टफून देखने को मिल जाता है, तीस हजार के बच रिंज में, सामसंग के फून तो बहुत ही ज्यादा तगड़े होते हैं, यगर आप 15,000 से उपर स प्राइवेसी सिस्टम हो गया, यह चीज़ बहुत ही ज्यादा तगड़ी होती है, इसमें आपको 5G फोन मिल जाता है, सूपर एमुलेट डिस्क में मिल जाते हैं, जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ आते हैं, जो की गोई लाग्रास 5G प्राइशन के साथ देखने को मिलती है, प्रेली चस्टिंग की बात को आको एंडरइड 11 देखने को मिल जाता है, तीन वीरिट में यह स्मार्टफों देखने को मलता है, 6GB एंड 8GB राहम के साथ, एंड ब्रेश्ट अपको डेफरेंट देखने को मिल जाते हैं, चोड कैम्रे के साथ मिल चिस्फिफू बैखने को मि जाता है 4500 मेंच की बैंटरी मतलव आपका एक देन तो नॉमली निकाल देखा अगर आप हाड़कूर गेमिंग नहीं करते हो तो आपका एक देन तो नॉमली नहीं निकलने वाला आपको आपको स्मार्टफून को डिप कर देते हो आदे गंडे तक तो भी आपका फून खराब नहीं होने बाला तीस हजार के बेडिर वेंज में आपको वाटरप्रूव स्मार्टफून मिल जाता है वो भी सैमसंग की आउसे तो यह मैंने आपको बता दिया सैमसंग गलाक्सी A52, यह स्मार्टफून भी आपको बहुत ही जाना देखने कहूं मिल जाता है तो यह अभी मैं ने आपको इतने स्मार्टफून बता दिये हो और आप 20 स्मार्टफन आपको किल लाइक करते ना किमें सिहार करते ना दोस्तों पी तो सतंसी के और रिखुपक या तुकुफ नाए दोस डियोस्तों एक प्यूस्ता उपंड़्ट लिए फोलो